हलो फ्रेंड्स वेल्कम टो इंडियन ब्लॉगर राव जू और जैसा आपने पिछले वीडियो में देखा कि आज पार्टी में हम जा रहे हैं तो आज हम लोग पार्टी में जा रहे हैं और बिल्कुल तयार हो चुके हैं और अब बस निकलना है और इट्स नाइन ओ क्लॉग हमारे लाइफ में चुकि हम लोग अपने घर से काफी दूर हैं और हस्बेंट भी काफी बिजी रहते हैं बच्चे भी कोई कीवी स्कूल होती है तो सबका अपना-पना रूटीन होता है बट आज बहुत अच्छा लग रहा है बहुत दिनों बाद तो यह पार्टी जो है व यहां के लोग बहुत ही प्यारे और अच्छे और खुले दिल के हैं तो इन लोगों के साथ इंजॉय करना बहुत अच्छा लगता है लोग बहुत ही इंजॉय करते हैं हर मोमेंट को तो मैं आपको दिखाऊंगी आगे और यह मेरे हस्बन यहां पे खड़े हैं तो देख सक कि काफी क्रॉड है और अंकल आंटी अभी तक नहीं आये हैं और वो जो है दुला दुलन वो भी अभी नहीं आये और ये और ये देखिए मेरी बेटी दौड कर पापा के गोद में और इधर है बच्चे खेल रहे हैं ये मेरी फ्रेंड है स्वेता मैं इससे भी आपको मिलवा है इन लोग एक दिन पहले ही सगन करते हैं तो वो सगन की पार्टी है और वी आर वेटिंग फॉर ब्राइड अंग ग्रूम बट दे आर नॉट कम तिल नौ और इट सब्सक्राइब तो बच्चे गुलगपे को इंजॉय कर रहे हैं आप देख सकते हैं कि खुब मस्ती चल र और मेरे साथ में हैं मेरे बच्चे अंकु और पी हूँ और आज है सेटरडे तो वीकेंड में ओटिंग और वी अच्छी लगती है चुकि सुबह उठके बच्चों कोई स्कूल की टेंशन नहीं होती यू कैन सी देट फ्रेंड्स ब्यूटिफूल कपल इंजॉयंग लॉट तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमने भी थोड़े ठुमके लगा ही लिए चुकि लाइफ इतने विजी होते हैं कि ऐसे मौके बार-बार नहीं आते लाइफ में तो जब मौका मिले तो खुल के आप भी इंजॉय करें देखें बस ऐसे ही कभी-कभी मौका मिलें तो प्रेंट्स आप देख सकते हैं कि मेरे बच्चों ने भी बहुत इंज्वाइ किया आज का दिन और यहां के लोग बहुत ही प्यारे हैं, बहुत ही अच्छे हैं, बहुत अच्छा लगता हैं, यहां हर कपल को आप ऐसे ही मस्त मौले रूप से देख सकते हैं, सभी ने एक ही कर पाया है, चुकि क्या होता है कि लंबी रिकॉर्णिंग में आपको नहीं दिखा सकती थी, तो सभी ने बहुत अच्छा अच्छे से अपने लाइफ को जिया हैं यहां पे, तो बहुत अच्छा लगा, बहुत दिनों बाद इतनी खुशी मिली, मेरे ब्रदर की साधी भी दिसंबर में तब हमने बहुत ज़्यादा इंज्वाइ किया था, उसके बाद अभी का यह मॉमिन्ट हमने बस ठीक है, दो ही घंटे से ही, बट बहुत अच्छे से जिया हमने और बहुत अच्छा लगा, तो जदी मन्थ में एक बार ऐसी पार्टी मिल जाए, तो लाइफ मे बहुत अच्छा लगें, लेकिन ऐसा होना मुस्किल है, चुकि हम आपको पता है, मैंने सायद पहले नहीं बताया है, मैं जारखन से बिलॉंग करती हूँ, और मैं अभी यहाँ पे पंजाब में रह रह रही हूँ, तो इतनी दूर मेरा जाना भी नहीं हो पाता, जितने भी रिलेटिफ्स होते हैं, जिनकी भी शादिया होती है, मैं बिल्कुल भी इसको इंज्वाइ नहीं करपाती, तो आज मैं इसलिए बहुत खुस हूँ, तो फ्रेंड्स, मैं यही बोलना चाहती हूँ, कि ठीक है, जो है, है, मैं दूर हूँ जरूर, बट दिलों में प्यार होन जरूरी है, जब हम वहाँ जारखर्ण वापस जाते हैं, तो हम फैमली के साथ बहुत एंज्वाइ करते हैं, मेरा ससुराल हो, मैं का हो, मैं जहां भी जाती हूँ, बहुत खुस रहती हूँ, बहुत अच्छा लगता है, तो ठीक है, मैं यही कहना चाहती हूँ, कि लाइफ सो ब्यूटिफूल, सो हमें बस उसे जरूरत है एहसास करने की, तो बस जब खुसी मिले, उसको दिल से लगा के खुब एंज्वाइ करो, खुब खुस हो जाओ, बाकी जो होगा देखा जाएगा, आगे जो भी हो, तो चलिए देखिए, और आगे मैं आपको मिलाती हूँ, अब खुब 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 तो चलिए इन लोग हमारे वीडियो में ऐसे ही मिलते रहेंगे मेरे कोई भी कुष्किया और गम में लोग हमेशा मेरे साथ होते हैं ठीक है तो चलिए ठीक है फिर आगे मिलते हैं कुछ बोलिए अच्छा लगा पाथी कैसा था बाटी बहुत जधा और तो बोलिए भुछा पाथी बोली है खैणा आटी बहुत अच्छा था यहनगा बहुत अच्छा वार्थ हैं ult Sono हारे बहुत अग् रहए है काफी श्फारा है तैसक जिए अच्छा ग्ते बाटोग कैसे आगणा कर सबीकर क्वेंसर वाजिस यह जो एरिया है इस एरिया में सामपे सारे बैकरट सोगे हैं अब लोग ने बहुत सारा एंज्वाई किया और खाना खाए खूँब सारा एंज्वाई किया तो चलिए अब घर जाने का टाइम आ गया है तो हम लोग सब अब घर जाएंगे काफी देर उचुकी है तो चलिए फिर मिलते हैं अब फिर किसी साधी में अबलग मेले गया और आपको पूरे जेड़ दाएंगे अब जाएंगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो